इन दिनों सोशल मीडिया पर एक तस्वीर खूब वायरल हो रही है। इस तस्वीर में नजर आने वाले शख्स एक तो है विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यूएचओ के प्रमुख टेड्रोस अधानोम और दूसरे जो दिखाई दे रहे हैं वो है चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग। लगातार कोरोना के केसेस जो हैं वो बढ़ रहे हैं और जैसे जैसे केस बढ़ रहे हैं वैसे ही आरोपों की झड़ियां भी लग रही है चीन पे और इसके साथ ही डब्ल्यूएचओ पे, और एक सबसे बड़ी बात कि इन दोनों देशों की मिलीभगत पे। ये तक कहा जा रहा है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख की आंखों पर चीन का चश्मा चढ़ा हुआ है और इसी वजह से ही दुनिया भर में अभी 200 से ज्यादा देशों में coronavirus जो है वो फैल चुका है। और के साथ ही डब्ल्यूएचओ से नाराज भी चल रहा है अमेरिका भी, और अमेरिका ने तो डब्ल्यूएचओ को दी जाने वाली फंडिंग तक रोक लेने की बात कही है। डब्ल्यूएचओ ने अब तक कोरोना के लिए क्या-क्या किया और कब-कब किया, ये पूरी टाइमलाइन हम समझते हैं इसी वीडियो लेक्चर सीरीज में। क्या-क्या गलती की है डब्ल्यूएचओ ने और क्या वास्तव में इस गलती का जिम्मेवार है क्या डब्ल्यूएचओ, और क्या-क्या पूरी सीरीज रही है शुरू से लेके अंत तक डब्ल्यूएचओ ने इस कोरोना के मामलों में कितनी अपनी भूमिका निभाई या क्या योगदान दिया और कहां-कहां पीछे हटा। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पे कनेक्ट होना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine four six eight one seven three zero two nine. किसी भी प्रकार का सवाल पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कनेक्ट होइएगा। अगर मेरे द्वारा पढ़ाए गए किसी भी लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram channel Sunil star sir को ज्वाइन कीजिएगा और यहाँ पे मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ मिलेगा। मेरा Facebook page Sunil star sir से ही है और अगर आप मुझसे फेसबुक पे कनेक्ट होना चाहते हैं तो साइंटिस्ट स्टार सुनील से आपको मैं मिल जाऊंगा। coronavirus के दुनिया भर में केसेस जो है वो 2 मिलियन को क्रॉस कर चुके हैं, यानी कि बीस लाख सत्रह हजार आठ सौ दस केस है जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। आज 15 अप्रैल 2020 के शाम तक का डेटा है ये। और जो मरने वालों की संख्या है वो भी अब जो है वो काफी ज्यादा हो चुकी है, यानी कि एक लाख अट्ठाईस हजार से भी ज्यादा केस जा चुके हैं और ठीक होने वालों की संख्या भी चार लाख बानवे हजार से भी ऊपर जा चुकी है। दुनिया भर में अमेरिका जो है, अमेरिका के केस छह लाख चौदह हजार को भी क्रॉस कर चुके हैं और मरने वालों की संख्या सबसे ज्यादा है छब्बीस हजार से भी ज्यादा लोग। दूसरे नंबर पे फिर स्पेन है, फिर इटली है, फ्रांस, जर्मनी, यूके और चाइना। तो चाइना की स्थिति अभी तक ठीक है, लेकिन एक छोटी सी न्यूज अभी रिसेंटली आई थी कि चाइना के अंदर धीरे-धीरे जो है वो coronavirus दोबारा से आ रहा है। तो ये छोटी सी एक न्यूज आई थी, अब कितनी इस बात में सच्चाई है वो तो देखो चाइना ही जानता है, चाइना सारी बातें सच भी कब कहता है। अभी तक हमारे भारत में कंफर्म केसेस लगभग 12,000 होने जा रहे हैं। शायद जब तक आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तो ये केसेस जो है बढ़ चुके होंगे। और जो मरने वालों की संख्या है वो 400 क्रॉस कर चुकी है और महाराष्ट्र स्टेट तो 3000 के आसपास पहुंचने ही वाला है।
अब ये जो न्यूज चैनल है वो क्या कह रहे हैं कि coronavirus के कारण अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump ने है, उन्होंने डब्ल्यूएचओ को फंड देना बंद कर दिया है। ट्रंप ने यह कहा है कि coronavirus के संक्रमण फैलने से रोकने में डब्ल्यूएचओ ने बुनियादी काम नहीं किया था और इस काम में करने में वो नाकाम रहा। और ट्रंप ने यह भी आरोप लगाया कि जब चीन से coronavirus के संक्रमण की शुरुआत हुई थी तो डब्ल्यूएचओ ने इस पे जो है संज्ञान नहीं लिया था, अपना इतना ध्यान नहीं दिया था और संयुक्त राष्ट्र का यह संगठन जो है इसे संभालने में नाकाम रहा था और अपनी असली तस्वीर जो है वो छुपाता रहा और चाइना की भी असली तस्वीर को भी जो है वो पीछे छुपाता रहा। अमेरिका में आप सभी को पता है बुरी तरीके से इस वायरस ने जो है तबाही मचा रखी है और तो राष्ट्रपति donald trump तो अपनी डेली प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस वायरस को चाइनीज वायरस से ही अनुमोदित करते हैं, हमेशा कहते तो वो इसी तरीके से ही हैं। उन्होंने अभी रिसेंटली ही 15 अप्रैल या सुबह चार बज के बीस मिनट पे प्रेसिडेंट donald trump ने कहा है कि जितने भी हम लोग उनको आ, जो फंडिंग देते हैं उनको अभी जल्द से ही रोकने का निर्णय लिया जाएगा। और रीजन है उसका कि WHO role mismanaging the coronavirus outbreak, जो डब्ल्यूएचओ है उसने मैनेजिंग अच्छे से नहीं किया था, उसी वजह से इतना ज्यादा है वो फैल गया है। के साथ ही डब्ल्यूएचओ के एक गलती उन्होंने और भी बताई थी, ये कहा था donald trump ने कि थोड़े टाइम पहले, अभी मैं इसका डिटेल बताऊंगा, 14 जनवरी को जो है डब्ल्यूएचओ ने ट्वीट करके ये कहा था कि ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं होता है इस वायरस का। और तो अभी donald trump ये कह रहे हैं कि ये तो जबकि हो रहा है, तो अब जब इतनी बड़ी संस्था है जिसको स्पेशली रखा ही गया है किसके लिए कि जो स्वास्थ्य चीजों की जानकारी रखे और स्वास्थ्य चीजों के बारे में जो है बताए, और वो भी ऐसी गलतियां कर रहा है या उसको पता ही नहीं है कि ये वायरस कैसा फैल रहा है कैसा नहीं फैल रहा है, तो फिर इसको फंड देने की जो है वो वजह ही क्या है। पिछले साल अमेरिका ने डब्ल्यूएचओ को 40 करोड़ डॉलर का जो है फंड दिया था, जो कि अपने आप में सबसे ज्यादा है। और इन्होंने कहा है कि मैं अपने सभी गवर्नर जितने भी है 50-60 गवर्नर है उनसे सबसे बात करूंगा और ये प्लान किया जाएगा कि इनको जल्द ही जो है वो बंद कर दिया जाए। हालांकि इन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के एक मिनट बाद ये कहा था कि अभी बंद किया नहीं है, बंद करने पे हम लोग विचार कर रहे हैं अभी इस पे। चलो आप समझते हैं इस पूरी कहानी के पीछे क्या है, ये पूरी कहानी क्या है। बेसिकली इस पूरी कहानी को समझने के लिए सबसे पहले तो हमें यह समझना पड़ेगा कि डब्ल्यूएचओ है कौन, कौन है डब्ल्यूएचओ और इसके अहम काम क्या है, क्या काम करता है डब्ल्यूएचओ दुनिया भर में। देखो डब्ल्यूएचओ की फुल फॉर्म आप सभी जानते होंगे, World Health Organization है, और स्थापना भी आप सभी बच्चे जानते होंगे 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। 7 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस, और स्थापना के टाइम पे इसके संविधान में 61 देशों ने जो है वो हस्ताक्षर किए थे, मेंबर कंट्री थे।
और इसका जो हेडक्वार्टर है वो अभी आप जानते होंगे स्विट्जरलैंड का एक शहर है जिसका नाम है जिनेवा। जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। टेड्रोस अधानोम गेब्रियस इनका पूरा नाम है, वो डब्ल्यूएचओ के प्रमुख हैं। और डब्ल्यूएचओ क्या है कि एक वैश्विक स्वास्थ्य एजेंसी है। इसका मेन काम है दुनिया भर में स्वास्थ्य समस्याओं पर नजर रखना। भाई जैसे मान लेते हैं कोई भी आउटब्रेक होता है या कोई भी बीमारी आती है तो उसका वैक्सीन तैयार करना, लोगों को अलर्ट करना और उन पे उन मामलों को सुलझाना, ये सारा काम जो है वो डब्ल्यूएचओ का है। दुनिया भर में भर में स्वास्थ्य संबंधी रुझानों की निगरानी रखना, भी कौन सी बीमारी कितनी फैल रही है, कैसे उसको रोका जा सकता है। अपनी स्थापना के बाद डब्ल्यूएचओ ने स्मॉल पॉक्स बीमारी को खत्म करने में बहुत ही बड़ी भूमिका निभाई थी और उस टाइम में काफी चर्चा में भी रहा था कि हाँ ये संस्था सही तरीके से जो है वो स्थापित की गई है और सही मकसद से भी। फिलहाल डब्ल्यूएचओ जो है वो एड्स, इबोला और टीबी जैसी खतरनाक बीमारियों की रोकथाम के लिए जो है रिसर्च कर रहे हैं, जिसमें दुनिया भर के रिसर्च करने के लिए जो डॉक्टर वगैरह हैं वो रहते हैं। लेकिन फिलहाल अगर हमें ये देखना है अभी तो चीन और डब्ल्यूएचओ के जो है वो रिश्ते कैसे हैं। देखिएगा जुलाई 2017 में डब्ल्यूएचओ के महानिदेशक का पद संभालने वाले टेड्रोस अधानोम जो है वो एक इथोपिया के नागरिक हैं। ये टेड्रोस अधानोम जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं ये इथोपिया के नागरिक हैं और इन्होंने डब्ल्यूएचओ का चीफ बनने, इनको जो डब्ल्यूएचओ का चीफ बनाया गया था इसमें मदद ही चाइना ने की है। वह चीन ही था जिसने टेड्रोस के कैंपेन को ना सिर्फ सपोर्ट किया बल्कि उन्होंने अपने मत के अलावा अपने सहयोगी देशों से भी मत दिलवाए। जैसे आप कई बार करते हैं ना कि आ, सरपंच गांव में खड़ा हुआ है तो आपा तो वोट दे ही दे, लेकिन अपने आस पड़ोसियों को भी कहें कि हाँ वोट दे, मतलब थोड़ा सा शेयरिंग टाइप से बातों को करना, ऐसा चाइना ने भी किया था। और कुल मिलाकर अगर यह कहे तो गलत नहीं होगा कि चीन की मेहरबानी से ही टेड्रोस अधानोम जो है वो डब्ल्यूएचओ के डायरेक्टर बने हैं। मतलब मेन बात तो है इस बंदे के पीछे सब कुछ हाथ जो है वो चाइना का ही है। अच्छा, तो कोरोना पर चीन और डब्ल्यूएचओ की मिली भगत वाली बात आ रही है, ठीक है। तो अब ये मिली भगत वाली बात जो है ये किस हद तक ठीक है? तो कोरोना पर चीन की मिली भगत की बात तो देखिएगा ये है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन को 31 दिसंबर 2019 में coronavirus के बारे में पहली बार जो है वो पता लगा था, ठीक है। पहली बार पता लगा था विश्व स्वास्थ्य संगठन को कि 31 दिसंबर 2019 को। हालांकि देखिएगा इस बात में सच्चाई नहीं है। सच्चाई क्यों नहीं है सर? इसका रीजन ये है, ऐसा माना जा रहा है कि लगभग 17 नवंबर को ही चाइना के अंदर जो है वो वायरस देखने को मिला था, लेकिन चाइना ने इस बात को छुपाया, ठीक है, नहीं बताया। फिर उसके बाद में पहला केस देखने को मिला था चाइना के अंदर 8 दिसंबर को, लेकिन चाइना के लोगों ने, एक डॉक्टर थे ली वेयांग, उन्होंने काफी इस बारे में बताने की कोशिश की थी, लेकिन उनकी थोड़े दिनों के बाद में है वो coronavirus की वजह से ही मौत हो गई थी। ये तो बता रहा है चाइना का मीडिया, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी कह रहे हैं कि वहां के जो सरकार है या चाइना के लोग, उन्होंने डॉक्टर ने पब्लिश की थी इस रिपोर्ट को, इस वजह से चाइना ने उसको मार दिया। तो धीरे धीरे चाइना ने इस बात को छुपाया, लेकिन 31 दिसंबर तक आते आते चाइना ने पहली बार जो है वो डब्ल्यूएचओ को रिपोर्ट की थी कि ऐसा ऐसा एक निमोनिया टाइप का वायरस है और ये हमसे अब कंट्रोल हो नहीं रहा है भाई, तो प्लीज इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, और ये लगातार जो है तेजी से बढ़ ही रहा है। अब ये तो हुई बात 31 दिसंबर। उसके बाद में 4 जनवरी की बात करते हैं तो सोशल मीडिया पे पहली बार इसके लेके बातें सामने आई थी और इसे निमोनिया के मामलों के तौर पे बताया गया था। मतलब सोशल मीडिया पे यही कहा गया था कि एक निमोनिया ही है, क्योंकि इसके सिम्टम उस टाइम पे लगभग निमोनिया जैसे ही देखने को मिल रहे थे। 5 जनवरी की बात करता हूं तो पहली बार इसके प्रकोप को लेकर खबर छपी थी और उसमें खबर छपने में यह था कि ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन होने वाली बीमारी नहीं है और ऐसा अब तक कोई भी पुख्ता सबूत नहीं मिला है। ये अभी तक न्यूज छाप रही है, न्यूज में लिखा जा रहा है कि इंसान से इंसान तक जो है उसका ट्रांसमिशन नहीं होता है। अब 10 जनवरी को क्या है, पहली बार यात्रा को लेकर सलाह जारी की गई थी, भाई थोड़ा सा सेफ होके जो है वो यात्रा की जाए। और बल्कि डब्ल्यूएचओ ने तो यही कहा था कि यात्रा करने पे रोक लगानी किस बात की है, आप थोड़ा सेफ रहिएगा और यात्रा पे रोक लगाना ऐसा बेवकूफी ही समझिएगा, ये डब्ल्यूएचओ कह रहा है। और उससे सबसे बड़ा जो 14 जनवरी का ट्वीट है जो कि अभी तक बहुत ज्यादा ट्रोल हो रहा है दुनिया भर में, डब्ल्यूएचओ ने यह कहा कि इस वायरस का इंसान से इंसान में संक्रमण होने का कोई सबूत ही नहीं है। ये देखिएगा डब्ल्यूएचओ का ऑफिशियली ट्वीट है जो वर्तमान में बहुत ही ज्यादा जो है वो वायरल हो चुका है, आप इसे खुद देख सकते हैं, नेट पे या सोशल मीडिया पे आपको आसानी से मिल जाएगा। इन्होंने कहा है कि no clear evidence of human to human transmission. WHO जैसी संस्था ऐसी बेतुकी बात करता है तो आ, मतलब सच में बड़ा दुखी होता है। 20 और 21 जनवरी को डब्ल्यूएचओ के क्षेत्रीय विशेषज्ञ, मतलब उसके अंदर जो टीम है वो वुहान के अंदर, वुहान वो शहर है जहां पे ये वायरस वहां की जो है वो मीट मार्केट से जो है निकल के आया था, तो वुहान के एक दौरे पे गए और चीन का वुहान शहर ही है जहां पे पहली बार इस वायरस के बारे में पता लगा था। 22 जनवरी को क्या आता है कि वो टीम जहां पे विजिट करके वापस आती है और ये संक्रमण वो बताती है कि जो ये वायरस है ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिट हो रहा है। ये 22 जनवरी को जो है बताया जा रहा है उस टीम के द्वारा। अब 23 जनवरी की बात आती है तो डब्ल्यूएचओ की आपातकालीन बैठक हुई थी, इमरजेंसी बैठक हुई, जिसके बाद भी यात्रा पर प्रतिबंध लगाने जैसी सिफारिश नहीं की गई। उस टाइम तक ये नहीं कहा गया कि भाई जितने भी ट्रैवल बातें हैं उनको रोक दीजिएगा, ट्रैवलिंग को कम करिएगा, लॉकडाउन जैसा करिएगा, ऐसा कुछ नहीं कहा। और यही कहा जाता रहा कि सिर्फ यात्रियों की स्क्रीनिंग ही काफी है। स्क्रीनिंग का मतलब यह है कि टच फ्री सेंसर जो है टेम्परेचर नोट कर लो, वो उतना बहुत है। यानी अगर डब्ल्यूएचओ उस दिन यह निर्णय ले लेता कि चीन की यात्रा वाली फ्लाइट बंद कर दी जाए तो शायद ऐसा माना जा रहा है कि अभी तक दुनिया जो है वो बच सकती थी। अब आगे बारी आती है 23 जनवरी की। तो चीन में तो मामले बहुत कम हुए, लेकिन बाकी दुनिया में कोरोना ने जो है वो चपेट में ले लिया। क्योंकि देखिएगा 23 जनवरी को जो है इनका 23 जनवरी से लगभग 29 या 30 जनवरी के बीच में चीन का न्यू ईयर सेलिब्रेट किया जाता है। तो लोग क्या है बहुत ज्यादा संख्या में, लाखों हजारों की संख्या में जो माइग्रेट करते हैं, इधर इधर से उधर जाते हैं। तो ऐसा माना जा रहा है अगर उसी टाइम लॉकडाउन की स्थिति बना देते या उसी टाइम पे इसको पैंडेमिक वगैरह घोषित कर दिए होते तो हो सकता है वो इतने लाखों की संख्या में लोग माइग्रेट ना करते। 24 जनवरी को फिर दोबारा से ट्रैवल एडवाइजरी जो है वो प्रकाशित हुई। डब्ल्यूएचओ ने कहा कि इस वायरस पर ग्लोबल इमरजेंसी की घोषणा की, लेकिन यात्राओं पर प्रतिबंध की अभी भी कोई सिफारिश नहीं की। इन्होंने कहा कि ग्लोबल इमरजेंसी है ये, लेकिन अभी तक इस ट्रैवल एडवाइजरी के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया कि यात्रा को रोक दिया जाए। 27 जनवरी को फिर एक ट्रैवल एडवाइजरी जारी हुई और इसमें 13 देशों में फैल चुका था अब तक 27 जनवरी तक, लेकिन डब्ल्यूएचओ का पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ चीन पे था और इसे महामारी को, इस महामारी को मतलब मान ही नहीं रहे थे कि ये कोई महामारी भी है या पैंडेमिक भी हो सकता है क्या। वुहान के मेयर ने इंटरव्यू में कहा था कि कोरोना से जुड़ी जानकारी बताने में देरी नहीं करनी चाहिए। ये वक्त था जब खुद चीन के ये दौरे पे आए थे। 27 जनवरी को टेड्रोस अधानोम जो है वो चाइना में आते हैं और शी जिनपिंग से मुलाकात करते हैं, जो मैंने अभी आपको फोटो दिखाई थी। और वहां पे जाके सारी बातें देके वापस आके तो राष्ट्रपति के तारीफों के पुल बांध दिए उन्होंने। क्या तारीफ की है, कहते हैं ना चाइना तो बिल्कुल ठीक है, सही काम कर रहा है, ये ह्यूमन ट्रांसमिशन हो भी रहा है तो वो रोक रहा है, ऐसा कुछ है ही नहीं, चाइना बिल्कुल बढ़िया। और पूरी दुनिया को एक वो चेहरा दिखाया जो असल में कुछ था ही नहीं। 28 जनवरी को डब्ल्यूएचओ ने के एक वरिष्ठ जो आपका नागरिक का टीम था या शिष्टमंडल था, उन्होंने बीजिंग में चीन के नेताओं के साथ में मुलाकात की और 30 जनवरी को कोरोना महामारी को घोषित करने की बजाय इसे ग्लोबल इमरजेंसी की घोषित कर दी। 30 जनवरी को ऑफिशियली घोषित किया है डब्ल्यूएचओ ने इसे ग्लोबल इमरजेंसी, लेकिन अब तक भी इसे पैंडेमिक घोषित नहीं किया है। सर पैंडेमिक पहले घोषित कर देते तो क्या हो जाता? देखो पैंडेमिक अगर पहले घोषित कर देते तो इससे यह होता कि दुनिया के बहुत सारे देश है वो सचेत हो जाते, वो लॉकडाउन कर लेते या कैसे भी करके इसको कंट्रोल कर लेते, मतलब सीरियस लेते। एक्चुअल में डब्ल्यूएचओ को ही नहीं पता लग रहा तो मतलब ये तो शर्म की बात है, हमें तो पता लगता भी कैसे। डब्ल्यूएचओ और आईसीएमआर, हमारे भारत और डब्ल्यूएचओ के बीच में जो है एक प्रकार का कैसा संबंध है। देखो कोरोना पर चीन और डब्ल्यूएचओ की तो मिली भगत है, लेकिन आईसीएमआर जो है वो एक टाइप का स्मार्ट ही कहिएगा, बिल्कुल स्मार्ट निकला है। coronavirus से लड़ने के लिए डब्ल्यूएचओ की भूमिका पर ट्रंप के अलावा और भी बहुत लोग सवाल उठा रहे हैं। भारत में डब्ल्यूएचओ की ओर से दिए गए कई सुझावों से सरकार ने जो है वो किनारा कर लिया और इसे Indian Council of Medical Research की तरफ से जो है वो झुकाव रखा गया। अब 30 जनवरी की बात करते हैं तो 30 जनवरी को डब्ल्यूएचओ ने कहा था कि चीन की यात्रा पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश नहीं करेगा। डब्ल्यूएचओ ने कहा था कि चीन की यात्रा पे कोई भी प्रतिबंध नहीं होगा, लेकिन भारत ने फरवरी की शुरुआत में ही अपने नागरिकों को चीन की यात्रा न करने की सलाह दे दी थी। यहां देखो भारत समझदार है इस मामले में। अच्छा, 16 मार्च को डब्ल्यूएचओ चीफ ने कहा कि कोरोना से लड़ने का एक ही मंत्र है कि टेस्ट, टेस्ट और टेस्ट। भाई जितने ज्यादा टेस्ट कर सकते हो उतने करिएगा, मंत्र एक ही है, ठीक है।
और मतलब इस मंत्र के पीछे भी बहुत बड़ा राज है, मैं पहले आपको वो बताता हूं कि डब्ल्यूएचओ जो है वो ये कह रहा है चाइना को कि तुम टेस्ट किट बनाकर बेचो, मैं दुनिया को सलाह दूंगा ज्यादा टेस्ट करने की। ये डब्ल्यूएचओ और चीन की भाईबंदी ही मान के चलिएगा आप लोग, ठीक है, इन दोनों की भाईबंदी मान के चलिएगा। ये क्यों? क्योंकि जितने ज्यादा टेस्ट होंगे, ऐसा नहीं है देखिएगा चाइना जो है कि मतलब दुनिया भर में जितना ज्यादा टेस्ट हुए तो टेस्ट होने से बीमारी खत्म होगी हो। हाँ, टेस्ट करना जरूरी है, लेकिन ऐसा हंड्रेड परसेंट कहीं प्रमाण नहीं है कि टेस्ट करने से बीमारी बिल्कुल खत्म हो गई हो। इसका सही इलाज जो है वो हमने किया है। हमने क्या इलाज किया है इसका? हमने इलाज किया है कि 21 मार्च को हमने आईसीएमआर के डायरेक्टर ने कहा था, बलराम भार्गव ने, कि टेस्ट जो है वो बिना देखे सुने हम नहीं कर सकते यूं मुंह उठा के। आइसोलेशन, आइसोलेशन और आइसोलेशन ही इसका एक मंत्र है। भाई घर में रहें, सेफ रहें, बाहर ना निकले, यही एक मंत्र है। बिल्कुल सही बात है यही। अभी देखो चाइना ऐसा टेस्ट टेस्ट का मंत्र क्यों गा रहा है, डब्ल्यूएचओ ऐसा मंत्र क्यों गा रहा है? क्योंकि वो तो देखो चाइना के चश्मा पहना ही हुआ है। लेकिन चाइना का टेस्ट का फंडा ये बता देता हूं कि अब तक दुनिया भर में टेस्ट किट सबसे ज्यादा बनाने वाला जो देश है वो चाइना ही है। स्पेन को इन्होंने लगभग जो है छह लाख के आसपास टेस्ट किट दी थी, लेकिन वो उसमें से 50% जो है वो ऑलमोस्ट 50% के आसपास, 30% तो बिल्कुल ही खराब सी थी और 50% के आसपास जो है वो वापस की गई थी। इसके अलावा इटली के अंदर, इसके अलावा जो आपका पेरू है या बहुत सारे ऐसी कंट्रीज के अंदर चाइना ने टेस्ट किट जो है वो बेची थी। तो एक तो राज ये भी रहा है या ये भी एक जो है गलत पॉइंट रहा है डब्ल्यूएचओ का। हमारे भारत में यहाँ पे एक छोटी सी एक अच्छी बात जो है वो देखने को मिली। अच्छा, डब्ल्यूएचओ ने बीमारी के लक्षण वाले स्वास्थ्य कर्मी को ही मास्क लगाने की हिदायत दी। उन्होंने ये कहा कि जैसे जो बीमार हुआ है, जिसको Coronavirus हुआ है, वही आदमी मास्क लगाए। लेकिन भारत सरकार ने यह कहा कि कोई भी आदमी बाहर निकलो ना तो मास्क लगा के ही निकलना। मोदी ने स्पेशली कहा था भाइयों और बहनों बाहर निकलो तो मास्क लगा के निकलना, मर जाओगे वरना। डब्ल्यूएचओ ने कोरोना से लड़ने के लिए किसी विशेष दवा की सिफारिश नहीं की थी। ऐसा कुछ नहीं कहा था कि कोई भी वैक्सीन वगैरह होती है, लेकिन भारत थोड़ा सा और स्मार्ट है हमारा। कैसे जी? हमने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन इस्तेमाल करने के लिए कहा। हालांकि मैं ये बता दूं कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन भी कोई दवाई नहीं है, लेकिन एक प्रोफिलैक्सिस डिजीज आपकी ये मेडिसिन है। प्रोफिलैक्सिस मेडिसिन का मतलब ये होता है कि वो दवाई जो संक्रमण होने से पहले ही आप ले लो। जैसे मान लेते हैं आप बीमार पड़े ना, उससे पहले ही आप ले लो, आपके इम्यूनिटी पावर पे कोई भी बाहर का वायरस जो है या कोई एंटीजन आके अटैक ही ना करे। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं कि आप प्लीज सेल्फ मेडिकेटेड मत होइए कि घर बैठे आप कहीं ले लें और आप सोचे कि मैं ठीक हो जाऊंगा। ऐसा नाइजीरिया में किया तो तीन लोग मर गए थे और के अलावा अमेरिका में भी मरा है। लेकिन इसको एक डॉक्टर की जो है सलाह पे लिया जाए और के साथ में इसे एक लिमिटेड अमाउंट में लिया जाए तो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो है वो कुछ हद तक मदद करी है, लेकिन अभी किसी देश की संस्था ने इसे जो है वो प्रमाणित नहीं किया है। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन पूरी दुनिया में सत्तर परसेंट जो है वो हम ही बनाते हैं, यानी कि हमारा प्यारा भारत ही है जो इसका उत्पादन करता है। मलेरिया की एक दवाई है ये।
इस दवा के प्रयोग में सफल होने का अंदाजा अभी तक तो लगाया जा सकता है कि दुनिया के बड़े से बड़े देश जो हैं वो इस दवा की मांग कर रहे हैं, सारे मंगवा रहे हैं हमारे भारत से ही। और भारत के प्रधानमंत्री ने आश्वासन दिया कि तुम टेंशन ना लो, मलेरिया की दवाई की चाहिए, हम इतनी मतलब मलेरिया के ढेर लगा देंगे तुम तुम्हारे लिए। और निर्यात की मंजूरी पर अमेरिका, ब्राजील जैसे देश है उनमें भारत की आ, ये दवाई भेजने पे मोदी के गुण गा रहे हैं, ठीक है। खैर मोदी तो हर जगह अपने नाम का डंका बजवा ही लेते हैं, अच्छी बात भी है खैर। और मैं कह रहा हूं ये हमने सेफ कदम भी उठाए हैं। अब इन दोनों का याराना, ठीक है, अब इन दोनों का याराना क्या है कि चीन और डब्ल्यूएचओ की साठ गांठ के मेनली चार कारण हैं। मैं इस पूरे लेक्चर को अगर सम अप करूं तो मेन चार रीजन है। देखिएगा पहली वजह क्या है, टेड्रोस जब इथोपिया के स्वास्थ्य मंत्री थे तब उन पर हैजे महामारी छिपाने का आरोप सामने आया था। इसके बावजूद डब्ल्यूएचओ चीफ के तौर पर जो है वो चीन ने समर्थन दिया था इसका, ठीक है। दूसरी वजह बताता हूं आपको, यह जान के सच में हैरानी होगी कि टेड्रोस के पास मेडिसिन की कोई भी डिग्री नहीं है। उन्होंने कम्युनिटी हेल्थ में पीएचडी की है और ऐसे होना भी उसके बावजूद भी डब्ल्यूएचओ ने उन्हें चीफ के तौर पे जो है वोट किया और दूसरे देशों से भी वोट करवाया। इवन ताइवान ने भी कहा था, ताइवान जो है उन्होंने भी कहा था कि प्लीज तुम जो है इकतीस दिसंबर को ही कह दिया था कि ये एक बड़ा खतरनाक वायरस है, इसे संज्ञान लीजिएगा, लेकिन डब्ल्यूएचओ ने उसको नकार दिया क्योंकि वो चाइना के चक्रों में था। तीसरी वजह, जानकारी के अनुसार टेड्रोस जब है वो इथोपिया के विदेश मंत्री थे तब चीन ने वहां पे अरबों रुपए का जो है वो निवेश किया था और जहां जितना ज्यादा निवेश कोई करेगा तो कर्ज तो देखो कर्ज ही होता है। और चौथी वजह है कि टेड्रोस ने डब्ल्यूएचओ के चीफ बनने के बाद चीन की मदद की और चीन के करीबी करीबी जिम्बाब्वे के पूर्व तानाशाह को प्रमोट किया और रॉबर्ट मुगाबे को जो है डब्ल्यूएचओ का गुडविल एम्बेसडर भी बना दिया गया। तो ये जो है ये वजह थी, इस वजह से जो है वो आपका चाइना जो है वो क्या कहते हैं इतना इतरा रहा है यूं कह दीजिएगा आप लोग, और उस वजह से ही जो है ये डब्ल्यूएचओ जो है ये गलतियां कर रहा है। अब भारत ने संक्रमण के तौर पे या कह दीजिएगा कुल मिलाकर coronavirus से लड़ाई में डब्ल्यूएचओ ने लगातार एक के बाद एक गलत फैसले लिए हैं, जिससे चीन का तो बचाव हो गया लेकिन इससे पूरी दुनिया का जो है वो नुकसान हो गया है। तो सभी कह रहे हैं, बल्कि कोरोना से संबंधित में जो जॉन बोल्टन है जो कि अमेरिकी राष्ट्रपति के पूर्व सलाहकार रहे थे, उन्होंने तो ये तक कह दिया कि तुम जो टेड्रोस अधानोम है भाई इस्तीफा दे दे, कोई फायदा नहीं है। बहुत बड़ी गलती की है ये वाली कोरोना को लेकर डब्ल्यूएचओ का आपातकाल घोषणा करने में। और पैंडेमिक भी जो है मार्च में 11 मार्च को पैंडेमिक घोषित किया था इन्होंने, काश ये जो है फरवरी के लास्ट में या मार्च के पहले वीक में ही इसे घोषित कर देते तो आज हमें ये दिन देखने को ना पड़ता। तो ये था इस पूरे लेक्चर का एनालिसिस। ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, प्लीज इसे आप लोग देखिएगा। अगर आपको नहीं समझ आया तो आप इसे फिर दोबारा देखिएगा और आशा करता हूं आपको वैसे समझ आ ही गया होगा। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, थैंक यू. हंसते रहना और मुस्कुराते रहना। राधे राधे प्यारे बच्चों।